नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। तो एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है दोस्तों आप सभी उन छात्रों के लिए जो कि 65वीं बीपीएससी का एग्जाम दिए थे और इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ। देखिए नवरात्र शुरू हुए हैं आज से और नवरात्र में सबसे पहला प्रसाद आपको माता रानी की तरफ से मिला है और यहाँ पे आप लोगों की ज्वाइनिंग अब होगी। जी हाँ, आप लोगों की ये नौकरी पक्की है। कुल यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों एक ग्यारह सौ चौदह उम्मीदवार को यहाँ पे शामिल किया गया था मौखिक परीक्षा के लिए। कितने? ग्यारह सौ बयालीस को। लेकिन यहाँ पे ग्यारह सौ चौदह ही उम्मीदवार शामिल हो पाए थे। अट्ठाईस ऐसे छात्र थे जो कि अनुपस्थित रहे हैं। कुछ ऐसे छात्रों का यहाँ पे रिमार्क दिया गया है। देखिए आप लोग अपना रिमार्क जरूर पढ़ लीजिएगा। आप लोगों के कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे छूट गए हैं जिनके चलते आप लोगों को यहाँ पे बोला गया है कि आपके इस रिमार्क के चलते आपका लिस्ट में नाम नहीं हो सकता है। तो हो सके तो आप लोग इस रिमार्क और रोल नंबर को चेक करिए यहाँ से और आप अपना जो प्रमाण पत्र है, जो भी स्नातक का हो गया या फिर आपके कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर हो गया या फिर सर्विस सर्टिफिकेट को लेकर हो गया, तो उसी के बारे में ये सारा विवरण यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग अगर जिस कैटेगरी से या फिर जिस डॉक्यूमेंट्स के चलते आपका नाम रोल नंबर यहाँ पे दिया गया है, ये रिमार्क पढ़िए और वहाँ पे आयोग में जाके अपनी यहाँ पे अपडेट दीजिए। खैर, मैं खुशखबरी देने आया हूँ यहाँ पे उन सभी छात्रों के लिए जिनका कि रिजल्ट यहाँ पे फाइनली हो गया है। तो बिहार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस सबसे पहले इनमें करीब यहाँ पे देख सकते हैं ये टोटल 20 लोगों का लिस्ट में नाम है, इनको सबसे पहले बधाई। जी हाँ, यहाँ पर बिहार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए ये 20 लोगों का नाम। उसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं, ये 20 ही नहीं है, ये बढ़कर यहाँ पे टोटल 30 हैं और ये कुछ पीएच कोटे से भी कैंडिडेट हैं यहाँ पे, इनको भी इंक्लूड कर लीजिए भाई यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे ये लिस्ट टोटल 30 लोगों का है। दूसरा लिस्ट अगर देखें मित्रों यहाँ पे तो बिहार पुलिस सर्विस जो कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से डीएसपी का ये पोस्ट है जिसमें कि आप यहाँ से चेक कर सकते हैं ये टोटल और Cut off भी मैं आपको दिखलाऊंगा लास्ट में। Cut off काफ़ी यहाँ पे अच्छा बताया जा रहा है इस बार का तो ठीक है। और ये टोटल लिस्ट देखिएगा यहाँ पे दोस्तों जो कि दिया गया है बासठ लोगों का और यहाँ पे इनका चयन हुआ है। और साथ ही साथ जो है आपका मेरिट जो है वो सीरियल वाइज दिया गया है। रोल नंबर यहाँ से चेक कर सकते हैं आप लोग। और साथ ही साथ जो अलॉटमेंट आपको रिजर्वेशन में कैटेगरी में हुआ है उस कैटेगरी का यहाँ पे कोड दिया गया है, तो इस कैटेगरी कोड से आपको पता लग सकता है यहाँ पे कितनी वैकेंसी थी। यहाँ पे इसके लिए आपको अपडेट किया गया था और यहाँ पे आपका रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। तीसरा जो पोस्ट है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट का, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं टोटल यहाँ पे आप लोग जो है यहाँ छः लोगों का चयन हुआ है, छः लोग हैं यहाँ पे इस डिपार्टमेंट के लिए। फिर है दोस्तों sub registrar, joint sub registrar के लिए टोटल पाँच लोगों का चयन हुआ है इस पोस्ट में। सब इलेक्शन ऑफिसर्स के यहाँ पे वैकेंसी थी जिसमें कि टोटल अगर लिस्ट देखिएगा यहाँ पे तो टोटल 21 पोस्ट यहाँ पे है और ये देखिए यहाँ पे टोटल 35 पोस्ट हैं इनके लिए। ये नीचे और जाएंगे आप लोग, टोटल यहाँ से लिस्ट आप लोग खुद भी चेक कर सकते हैं इन सभी डिपार्टमेंट्स में किसका किसका सिलेक्शन हुआ है। अपने नाम और रोल नंबर को यहाँ पे चेक कीजिए और प्लीज़ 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 आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और आप लोग यहाँ पे बताएं कि आपका किस नंबर में और किस डिपार्टमेंट से हुआ है। यहाँ पे मैं नीचे लेकर चलता हूँ ताकि आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा Cut off की जानकारी भी दे दूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं तो सभी डिपार्टमेंट का यहाँ पे जो रोल नंबर के वाइज यहाँ पे आपको लिस्ट तैयार किया गया है, साथ में जो कैटेगरी वाइज जो सीटें बताई गई हैं उनको भी आप लोग चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। अच्छा, उम्मीदवार को यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी आरक्षण रोस्टर के तहत आते हैं और आरक्षित सीटें उनको दी गई है कैटेगरी वाइज, उनका कोड यहाँ पे दे दिया गया, आप लोग चेक कर सकते हैं, इस कोड से मिलान कर लीजिएगा पहले तो। अच्छा, नीचे आते हैं जरा, यहाँ पे आपके पास है Cut off का लिस्ट, अनरिजर्व कैटेगरी, ये देखिएगा यहाँ पे सबसे बड़ी अपडेट। जी हाँ दोस्तों, अनरिजर्व कैटेगरी यानी कि जनरल कैटेगरी का रिटन एग्जाम का Cut off गया है दोस्तों चार सौ सैंतालीस। आप लोगों का एग्जाम कितने का होता है? एक हज़ार का एग्ज़ाम होता है, होता है ना, तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ और एक सौ बीस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों Final Result घोषित किया गया है विद the interview 532 Cut off रखा गया है जनरल कैटेगरी का। फीमेल की बात कर ले 438 रिटन टेस्ट निकाले हैं तो Cut off था उनका, और 515 ओवरऑल Final Result दिया गया है महिलाओं के लिए जो कि जनरल कैटेगरी यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी में है। ईडब्ल्यूएस के मेल कैंडिडेट की बात कर ले दोस्तों, यहाँ पे 425 गया है Cut off written exam का, तो काफ़ी कम Cut off गया है यहाँ पे देख सकते हैं जी हाँ, काफ़ी कम और अच्छा स्कोर यहाँ पे हुआ है दोस्तों इस बार, ठीक है। और पैंसठवीं बीपीएससी में लेकर यहाँ पे बात करें तो फाइनल Cut off गया है ईडब्ल्यूएस का ओवरऑल, अगर एग्जाम को मिला दिया जाए इंटरव्यू के तो 530। ईडब्ल्यूएस फीमेल कैटेगरी को देखा जाए अगर यहाँ पे तो 401 गया है महिलाओं को लेकर, और इंटरव्यू को मिलाकर देखा जाए, फाइनल एग्जाम को देखा जाए तो 504 ओवरऑल Cut off गया है। यहाँ पे एससी कैटेगरी में तीन सौ संतानवे है, एससी फीमेल को देखें तो तीन सौ पचासी है, ओवरऑल में देखें तो 507 और चार सौ बिरासी है। चूँकि एससी कैटेगरी में वैसे भी महिलाएं कम होती हैं तो यहाँ पे सीट भी इनका कम रहता है, तो इसलिए यहाँ पे Cut off चार सौ बिरासी पे आ गया है। एसटी कैटेगरी थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा तीन सौ चौरानवे है और तीन सौ संतानवे है, तो ज़्यादा अंतर नहीं है इस कैटेगरी में मेल कैंडिडेट को लेकर, लेकिन ओवरऑल Cut off में 507 है यहाँ पे और चार सौ पंचानवे है यहाँ पे, यानी कि इंटरव्यू में थोड़ा सा ऊपर नीचे है यहाँ पे। एसटी कैटेगरी फीमेल का यहाँ पे नहीं दिया गया है कोई भी Cut off का मार्क्स। ओके, ईबीसी कैटेगरी को लेकर अगर देखें तो मेल कैंडिडेट में 417 बना है, 518 ओवरऑल Cut off है यहाँ पे। फीमेल अगर ईबीसी को देखें फीमेल में तो तीन सौ छियानवे पे ही इनका सिलेक्शन ले लिया गया है। अब एससी कैटेगरी मेल और ईबीसी फीमेल का ज़्यादा अंतर दिख नहीं रहा है आपको, तीन सौ संतानवे और तीन सौ छियानवे पे ये फाइनल Cut-off इनका बनाया गया है रिटन एग्जाम को लेकर। वो लेकिन वहीं पे अगर हम देखें तो 507 ओवरऑल Cut-off इनका बना था और 508 इनका बना है ईबीसी फीमेल को। बीसी कैटेगरी मेल को देखा जाए तो 425, तो यहाँ पे अगर कंपेयर कीजिएगा दोस्तों जनरल कैटेगरी से तो काफ़ी डिफरेंसेस हैं, चार सौ सैंतालीस और 425, ठीक है, तो काफ़ी डिफरेंसेस है इस बार ओबीसी और जनरल कैटेगरी के रिटन एग्जाम को लेकर भी। लेकिन वहीं पे अगर ओवरऑल की बात करें तो 525 यहाँ पे है। अब देखिए बीसी कैटेगरी के फीमेल कैटेगरी का यहाँ पर नहीं दिया गया है Result, क्योंकि भाई 3% इनको आरक्षण और मिलता है। और दोस्तों यहाँ पे यहाँ 515 पे ओवरऑल बीसी फीमेल कैटेगरी का यहाँ पे लिस्ट दिया गया है। अब बीसीएल कैटेगरी के लिए जो छात्र हैं यहाँ पे 418 पे इनका सिलेक्शन लिया गया है और 517 ओवरऑल यहाँ पे इंटरव्यू के साथ Cut-off है। और बाकी पीएच कोटे में अगर हम बात करें डिसेबल 4 के लिए तो 361 पे मेल कैटेगरी का Cut-off गया है दोस्तों यहाँ पे ओवरऑल 436 पे। डिसेबल कैटेगरी में डीडी को लेकर यहाँ पे जो अपडेट है 360 है और ओवरऑल चार है। डिसेबल कैटेगरी ओएच को लेकर यहाँ पे तीन सौ चौरासी है और ओवरऑल 488 है। और डिसेबल एमडी कैटेगरी को लेकर यहाँ पे 314 है और 421 ओवरऑल है। अगर हम बात कर ले दोस्तों यो कि एक्स सर्विसमैन, सॉरी माफ करिए, एक्स फ्री, एक्स फ्रीडम फाइटर को लेकर जो छात्र यहाँ पे जुड़े हुए थे उनसे कैटेगरी में, तो 445 उनका ओवरऑल है यहाँ पे, सॉरी मेल कैटेगरी में और फीमेल कैटेगरी में है, और 518 ओवरऑल कैटेगरी में है। तो ये जो है आपका बना है Cut-off का सिनारियो, जो कि बहुत ही कह सकते हैं कि अच्छा एक है, है ना, अच्छा कैटेगरी यहाँ पे दिया गया, अच्छा Cut-off स्कोर दिया गया है। ज़्यादा 500 से ऊपर तो गया ही नहीं अगर मेंस का Cut-off का देखें आप लोग, है ना, तो 500 से अधिक मतलब सिर्फ और सिर्फ हम बात करें यहाँ पे तो किसी का Cut-off नहीं है। मतलब कि अगर आप 900 में भी 400 450 नंबर लेकर आ रहे हैं तो आपका चयन हो रहा है दोस्तों जनरल में सीधे 50%, मतलब कि मान के चलिएगा। साथ में इंटरव्यू अगर जोड़ दिया जाए तो भी यहाँ पे इंटरव्यू का नंबर अगर जोड़ गए, अगर कैलकुलेट किया जाए तो फिर भी 500, 532 मैक्सिमम ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो आप अपनी तैयारी सिक्सटी सेवेंथ के लिए ये इसको स्ट्रेटजी के तौर पे और एक अच्छा मान के चल सकते हैं। लेकिन अभी छाछठवीं का रिटर्न का Result आना बाकी है, तो उसके बाद जब उसका मेंस उसका इंटरव्यू होगा उसमें भी Cut-off जो आएगा उसको भी कैलकुलेटिव बना के सिक्सटी सेवेंथ की तैयारी में आप लोग लगिएगा। लेकिन फिलहाल ये आपके सामने एक 64 और 65 को अगर Cut-off को देखा जाए तो ये सामने अगर रखा जाए आप लोगों का तो काफ़ी अच्छा और एकदम बैलेंस वाला जो स्कोर है ये दिया गया है आप लोगों का। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको वो Result दिखाए हैं, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि जो लोग सिक्सटी सेवेंथ BPSC का फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे आतुर हैं उन लोगों को कम से कम ये पता लग सके कि इस कैटेगरी में आने पर या इस कैटेगरी से आपको इस डिपार्टमेंट में Result पाने के लिए कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है और किस स्ट्रेटजी से आप अपनी मेहनत कर सकेंगे। ये हम आगे बताएंगे आपको अगले वीडियोज़ में। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में दोस्तों। Bye bye, take care, all the best, जय माता दी।